हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे को गोरा और ग्लोइंग करने का एक Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा आपके चेहरे के रंग को निखारेगा, साथ ही आपकी त्वचा को काफी ग्लोइंग बनाएगा। इसके अलावा यह आपकी त्वचा का रूखापन दूर करके आपकी त्वचा को सॉफ्ट और स्मूथ भी बनाएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाले सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चेहरे को और शरीर की त्वचा को निखारने का जो मैं नुस्खा बताने जा रही हूँ, यह नुस्खा बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। यह आपके चेहरे के अलावा पूरे शरीर की त्वचा को निखारेगा, साथ ही उन्हें सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा चावल का आटा। चावल का आटा आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, या फिर आप चावल को घर पे पीस करके इसका आटा तैयार कर सकते हैं। चावल हमारी त्वचा के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। यह स्किन वाइटनिंग का बहुत ही अच्छा होता है। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा में निखार आएगा, साथ ही आपकी त्वचा सॉफ्ट और स्मूथ भी होगी। चावल का आटा बहुत ही बढ़िया घरेलू स्क्रब का काम करता है। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा अच्छे से क्लीन हो जाती है। इसके अलावा ये आपकी त्वचा के दाग धब्बों को मिटाने में भी काफी मदद करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है दूध। आपको कच्चा दूध इसमें इस्तेमाल करना है। दूध नेचुरल क्लींजर का काम करता है, जो हमारी त्वचा को अच्छे से गहराई से साफ करता है, साथ ही हमारी त्वचा के दाग धब्बों को भी मिटाता है। दूध हमारी त्वचा के रंग को निखारने में काफी मदद करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। गुलाब जल भी हमारी त्वचा को गोरा बनाता है, साथ ही हमारी त्वचा को फ्रेश बनाता है। अब इन सारी चीजों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसका इस्तेमाल करना है अपनी त्वचा पर। इसे आप अच्छी तरह से अपने चेहरे और हाथ पैरों पर लगाएं। आप चाहे तो इसे पूरे शरीर की त्वचा पर इस्तेमाल कर सकते हैं। नहाने से पहले आप इसे अपने शरीर पर लगा के लगभग पांच मिनट तक स्क्रब करें, बिल्कुल हल्के हाथों से। स्क्रब करने के बाद इसे दस मिनट के लिए लगा के छोड़ दें। फिर आप नॉर्मल पानी से अपनी त्वचा को धो लें। इसका इस्तेमाल हफ्ते में दो बार करें। यह बहुत ही बढ़िया घरेलू स्क्रब का काम करता है, जिससे आपकी त्वचा में काफी निखार आता है और आपकी त्वचा गोरी और खूबसूरत हो जाती है। इसके अलावा यह नुस्खा आपकी त्वचा को सॉफ्ट बनाएगा और ग्लोइंग भी बनाएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें मेरे नए वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।